नमस्कार आपका Near to Organic का स्वागत है सबसे पहले तो मैं आपको बनाइद देना चाहूँगा तो कि आपको गार्डिंग बसंद है और आप गार्डिंग करते भी है आएए आध हम बात करेंगे कि हम पोल्डिंग जैसे कोको कोला और पेपसी या अनकोई पोल्डिंग में उसका इस्तिमाल खात के रूप में कैसे करें आज हम बात करेंगे कैसे हम कोको कोला और पेपसी का हाथ के रूप में कैसे इस्तिमाल कर सकते हैं अगर ये दोना ना मिले तो आप कोई भी कोल्डिंग का इस्तिमाल कर सकते हैं जब आप किसी भी कोल्डिंग को कॉंपोस्ट में साथ मिलाएंगे तो उसमें क्या क्रिया होती है जिससे हमें गार्डिंग में पायदा होता है कोई भी कोल्डिंग थोड़ी एसेडिक नेचर की होती है साथ में उसमें मठास भी होती है जब आप इस कोल्डरीन को कॉम्पोस्ट में मिलाएंगे तो उसके एसेडिक नेचर होने की कारण कॉम्पोस्ट में मौजूद और्गैनिक मैटर मिट्टी में आसानी से रिलीज हो जाएंगे और साथ ही इसमें मिट्टास रहती है जिसके कारण कई शूष में चीवी मिट्टी की और अकरशित होते हैं और यह दोनों हमें फोदों की अच्छे विकास में मदद करते हैं आइए अब हम देखते हैं कि कैसे हम बोल्डरिंग को एक खात के रूप में इस्तिमाल कर सकते हैं आप कोको कोला या पेपसी ले लीचिये और उसके एक भाग में दो भाग पानी मिलाएं और उसको थोड़ा मिलाने के बाद उसको आप सिदे गंदले में डाल सकते हैं उससे और्गानिक मैंटर को रिलीज करने में मदद करेगी तथा इसकी विठास के कारण जो शूक ही जीव हैं वो बिट्टी में पन पेंगे इससे ओधों का विठास अच्छा होगा और आपका पल और पूल दोनों इसमें अच्छा आएगा ऐसी ही मज़ेदार गाटिंग टिप्स गाटिंग आइडियास स्मॉल स्प्रेस गाटिंग टिप्स की जानकारी पहले प्राफ करने के लिए आप अभी सब्सक्राइब कीजिए अभी सब्सक्राइब करने के लिए आप इस बटन को दबाईए तो अपने आप सब्सक्राइब हो जाएगा और साथ ही सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है इसलिए आप बेजिजक होके सब्सक्राइब कीजिए और जब भी कुछ नया वीडियो पोस्ट होगा वह आप पर सिध्य पहुच जाएगा यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे जाकर कमंट कीजिए और अगर आपको कुछ सवाल हो तो उसको भी आप कमंट्ट डॉक्स में मेंशन कर सकते है इस वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही इस वीडियो को आप शेयर कीजिए धन्यवाद फि झाल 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 झाल